Hello friends, my name is Dr. Imtiaz. I am specialist primary health care. आज हम बात करेंगे old age पर। Old age एक बहुत important टॉपिक है जिसमें हर घर में माँ बाप, भाई बहन, बुजुर्ग हर एज में आ जाते हैं, क्योंकि इन्हों के लिए क्यों इम्पोर्टेंट होते हैं और कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हम करनी चाहिए जिससे हम उनकी लाइफ को, उनकी ज़िंदगी को, उसके बुढ़ापे को हम बहुत अच्छी सी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। जिसमें सबसे पहले इस टॉपिक पे हम बात करेंगे उसकी कैसे old age में जो है prevention, बचाव कैसे, ऐसी कौन से इकदाम करें जिससे उसकी हमने बचा सकते हैं उसी एज में, और क्या करना चाहिए हमारे को, और कौन सी आम जो Common जो आम diesease होती हैं वो कैसे हम मैनेज कर सकते हैं। और इसमें हम old age में अगर बात करें तो exercise का क्या रोल है और क्यों ज़रूरी होती है, और को और, और उसके साथ हम बात करेंगे important Diet, क्यों important Diet होती है nutrition और old age में के लिए, क्योंकि उन्होंने हम ये इस पे सब पे डिटेल से बात करेंगे आज। सबसे पहले हम बात करते हैं how to prevention of the old age. Old age का हम कैसे prevention करना चाहिए। देखिए हम में क्या क्या हमारे वो चीज़ें हैं जो हम बुढ़ापे के लिए क्या ज़रूरी होते हैं, क्योंकि हर काम के लिए हम फ्यूचर प्लान पहले से बनाते हैं, लेकिन हमें पता होता है कि बुढ़ापे में ये ये चीज़ें होती हैं। एक तो बंदा वो है जो, जो इस लाइफ में old age में चल रहा है, और एक वो बंदा होता है जो old age में आने वाला होता है। तो उसमें लिए हम बात करेंगे उसमें जो old age वालों की। सबसे पहले होता है फिजिकल एक्टिविटी और exercise बहुत important होती है old age में। Exercise हो या फिजिकल एक्टिविटी है, फिजिक exercise मीन्स वर्किंग, जो आप जो excercise रूटीन में बंदा करता है, और फिजिकल एक्टिविटी में जो घर में या, या कोई रूटीन में ऐसा काम करता है उसको हम फिजिकल एक्टिविटी बोलते हैं, जो बहुत important होती है। जैसे हर किसी को अपने किसी को वॉलीबॉल खेलने अच्छा लगता है, किसी को क्रिकेट अच्छा लगता है, या इसमें जैसे कोई अब स्विमिंग में आता है फिजिकल एक्टिविटी में, कोई जो है जैसे अपने एनिमल्स में कोई लाइक करता है, कोई कोई चीज़ पालना चाहता है, लेकिन फिजिकल एक्टिविटी उसके होम में होनी चाहिए old age में, क्योंकि उसमें वो बहुत हेल्दी रहता है। दूसरा उसके हम हेल्दी ईटिंग के बारे में करेंगे कि वो खाना खाना बहुत important होता है old age में, क्योंकि Old age का और बच्चों का खाना सेम ही आ जाता है, क्योंकि जब बच्चे होते हैं वो सॉफ्ट खाते हैं और old age में भी सॉफ्ट होता है, तो उनके सेम खाने का जो है सबसे केयर करनी चाहिए, क्योंकि वो बुढ़ापे में वो हर चीज़ उनको एक तो पसंद नहीं आती और जो उनको खाने का जो होता है स्पेशल, क्योंकि उनके खाने में मसला होता है, इसीलिए उसको जितना भी सॉफ्ट चीज़ होती है और डाइट के हिसाब से उसको देना चाहिए। खाने का हमें केयर करनी चाहिए उनके लिए। और दूसरा, जब अक्सर जो होता है बड़ी एज में उनको सोने का प्रॉब्लम आता है कि वो बराबर सो नहीं सकते। और दूसरा ये है कि उसके लिए हमारे को रेगुलर जब वीकली मंथली जो है उसका चेकअप लाजिम करवाना चाहिए डॉक्टर के पास, और अवॉइडिंग करनी चाहिए ऐसे अल्कोहल या ड्रिंकिंग के बारे में। और सबसे पहला जो बात करेंगे हम स्ट्रेस पे बात करेंगे ज़्यादातर, क्योंकि स्ट्रेस स्ट्रेस की मीनिंग बना होती है। देखो हर डॉक्टर के पास जाते हैं स्ट्रेस होता है, देखिए स्ट्रेस को हम ऐसी कौन सी चीज़ें करें कि हम स्ट्रेस रिड्यूस कर सकें। स्ट्रेस में हम टाइम पे सोते नहीं हैं, वो स्ट्रेस में आ जाता है। अब टाइम पे हम खाना नहीं खाते, वो भी स्ट्रेस पे होती बात आती है। हाँ, जो बंदे जो है कोई भी प्रॉब्लम घर में होता है वो भी स्ट्रेस में होता है, कहीं ऑफिस में लेट में हो गया ऑफिस से, लेकिन लेकिन हम स्ट्रेस को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। देखिए अब एज में इसे old age में बात करते हैं। अब स्ट्रेस में अब देखो स्ट्रेस में हम करने के लिए सबसे पहले ये है कि हम जैसे बचपन में दिन जो गुजरे हों या दोस्त यार अजीज़ रिश्तेदार ऐसे हों जिन्होंने बचपन से जो उनके साथ रिलेटेड हों, स्कूल लाइफ में हों, उनसे बंदा जाके मिलना चाहिए। नहीं मिल सकता तो फ़ोन पे बात कर सकता है, लेकिन इस तरह पर करने से उसका जो स्ट्रेस का है लाजमी स्ट्रेस का जो वक्ती उसको रिलीफ मिलेगा, लेकिन स्ट्रेस का इस तरीके से हम उसका स्ट्रेस जो है रिड्यूस कर सकते हैं। ये वो चीज़ें हैं जो हम old age को हम इस तरफ से हम ये चीज़ें करके उसकी जो old age में जो है बुढ़ापे में हम उसको बचाव कर सकते हैं। स्ट्रेस बहुत important है क्योंकि हर 99% को स्ट्रेस में होता है, तो इसमें old age में ज़्यादा होता है क्योंकि घर की जितने भी होते हैं उनकी फैमिली बड़ी होती है, उसके लिए स्ट्रेस। अब उसके लिए वाइडिंग के लिए आप उसके जो है, और दूसरा ये है बहुत सी जो बुज़ुर्ग होते हैं, माँ बाप होते हैं, उनकी जो चीज़ें होती हैं उनके लिए हर चीज़ पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि उसकी साइकोलॉजी में जो होता है वो बहुत से ये होते हैं कि उसके बाद सुनना नहीं चाहिए, सुनना चाहिए। सुनने से उसका भी स्ट्रेस कम होता है, क्योंकि उसने सारी ज़िंदगी गुजारी होती है, उसने सीखा होता है, उसकी जो साइकोलॉजी स्टेज कहता है कि वो सबको सिखाना चाहता है, तो इसीलिए उसको सुनना ज़रूरी चाहिए। सुनने से भी उसका स्ट्रेस कम होगा। ये हैं वो चीज़ें जो हमने आपको बताई old age में prevention कैसे करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे कैसे मैनेज करें Common आम diesease कौन सी होती हैं जिनको हम मैनेज कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले जो होता है हम लोग कैसे मैनेज कर सकते हैं ईट हेल्दी खाने के खाने के बाद करते हैं कि तो उसमें देखिए प्रिवेंट करने के लिए सबसे बड़े है दलिया। देखो दलिया, हम दलिया यूज़ कर, कर, कर सकते हैं, जिसमें दलिए में दलिया यूज़ करने से जो है उसमें दलिया यूज़ किया जाए, जिससे हमें बहुत सी बीमारियों से, जैसे अक्सर जब बुढ़ापे में जो होता है हार्ट की diesease हो सकती है, डायबिटीज़ होती है, इससे इसके ऑस्टियोआर्थराइटिस मीन्स हड्डियों की बीमारी, ऑस्टियोपोरोसिस ये भी हड्डियों की बीमारी होती है और अदर क्रोनिक बीमारियाँ ज़्यादा होती हैं। तो इसीलिए हम उसको अगर हेल्दी खाने के अगर न्यूट्री करें तो उसमें बहुत सी चीज़ें में आप उसको मैनेज कर सकते हैं खाने के ज़रिए से। और दूसरा रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी, वो तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है old age में। वैसे एक नॉर्मल बंदे को भी ज़रूरी होता है फिजिकल एक्टिविटी, लेकिन old age को ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी होती है, जिससे वो बंदे का जहन जो होता है वो जो बंदा एक्टिव रहता है, जिससे वो बहुत सी चीज़ों से बच सकता है। वो अवॉइडिंग ड्रिंकिंग अल्कोहल, इस तरह की चीज़ें उनको नहीं देनी चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करेंगे डाइट पे, nutrition Diet, हमने पहले भी बहुत सी डाइट पे बात की हुई है, लेकिन अभी स्पेशल हम old age की बात करेंगे कि डाइट से हम कैसे उसको आप एनर्जी दे के आप prevention कर सकते हैं, बहुत सी बीमारियों को ऐसे हम बचा सकते हैं। जैसे देखिए अक्सर बुढ़ापे में जो है ऑस्टियोपोरोसिस, जो हड्डियों की कमज़ोर हो जाना, ये अक्सर ज़्यादा फीमेल में हो जाता है, और हाई ब्लड प्रेशर भी, और हार्ट की diesease हो या डायबिटीज़ हो, कैंसर हो, अदर्स ये चीज़ें, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो अक्सर old age में आ जाती हैं। तो इसका हम कैसे कर, लॉन्ग टाइम हेल्प कैसे कर सकते हैं उसको, देखें हम अच्छी nutrition दे सकते हैं। अच्छी nutrition से क्या होगा, आप उसमें जो कंप्लीट Diet होगी वो उससे ये एक बेनिफिट मिलेगा, जिसमें इस, आप इसमें चार्ट में देख सकते हैं, जिसमें हम वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं, ऑयल, हम ऑयल वो यूज़ कर सकते हैं जो जिसमें सरसों का हो या जो नेचुरली जो कुदरती है, आप वो चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ऑयल का, ऐसे एलोवेरा का है अपना, प्लस इसके में जो ऑयल है अपना जैतून का ऑयल आता है। ये वो चीज़ें हैं जो हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा सरसों होती है, तो अब सरसों का तेल इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे हमें कोलेस्ट्रॉल की और बहुत सी चीज़ों से हमें बेनिफिट मिलता है, ठीक है। उसके अलावा फल फ्रूट्स जो होते हैं उसमें ज़्यादा फाइबर पाया जाता है, जिससे वो चीज़ इस्तेमाल करने, जिससे सपोर्ट मसल से होने की चीज़ें मिलती हैं। और जब हम फल फ्रूट इस्तेमाल करते हैं तो इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग रहता है, वो चीज़ें होती है, फाइबर से मिलता है। और कुछ कैल्शियम के रिलेटेड जो फ्रूट्स आते हैं, जिसे में हम ड्राई फ्रूट्स जिस तरफ आते हैं, जिसमें वो यूज़ करके हम उसको वो कर सकते हैं। उसके अलावा हम देखें ये देने से हमारे उसके स्ट्रेंथ, बोन, ये वीक्स रिस्क, ये हम पहले उसके अब अच्छी अगर nutrition रखी जाए और उन दौरान तो ये बहुत सी रिस्क है, जैसे हार्ट के रिस्क में आते हैं, जैसे कोलेस्ट्रॉल, ये चीज़ें वाली चीज़ें आ रही हैं। अगर हम फाइबर और डाइट का हम यूज़ ज़्यादा करेंगे तो बहुत सी बीमारी से हम बच सकते हैं, जैसे डायबिटीज़। अब डायबिटीज़ वालों को ज़्यादा ये प्रॉब्लम होता है कि उन्हें शुगर अप और डाउन होती है, जिससे अगर वो ज़्यादा फाइबर यूज़ किया जाए तो उनमें वो वो उसका जो शुगर का लेवल अप डाउन नहीं होता, वो कंटिन्यू रहता है। तो तो बहुत सी चीज़ों में हमारी nutrition बहुत हेल्प करता है। nutrition दूसरा ये होता है old age वालों की जो जो खाने में प्रॉब्लम ये होता है कि उनको सॉफ्ट चाहिए क्योंकि उसमें हज़म करना या उसको खाने में प्रॉब्लम होता है। तो इसीलिए उनको जिस जब भी हम nutrition यूज़ करें तो उसको सॉफ्ट यूज़ की जाए, जिससे और ज़्यादातर जूसेस और इस तरह का यूज़ किया जाए जिससे वो ज़्यादा उसको बेनिफिट मिलता है। जैसे सूप बना दिया, दाल का, दलिया का, इस तरह के वो चीज़ दे के हम उसको बहुत important कर सकते हैं उसकी nutrition. उसके अलावा हम बात करेंगे exercise की बात करेंगे। बहुत important होता है exercise. देखिए फिज़िकल एक्टिविटी, फिज़िकल एक्टिविटी का मतलब होता है excercise लाजमी करना। रूटीन के हिसाब से घर में जो भी है आप excercise में उसको तो थोड़ा सा वाक, जैसे बुढ़ापा होता है बच्चों के साथ खेलना, ये चीज़ें उनको देना चाहिए, इस तरह का माहौल इन्वायरमेंट देना चाहिए जिससे वो उसकी एक्टिव रहे और उसका जो है फिज़िकल भी और मेमोरी तौर पे भी स्ट्रांग बंदा रहता है जब वर्किंग में आता है तो। और दूसरा उसके क्या होगा, इम्प्रूवमेंट क्या होगी इसके मेंटल फिजिकल और हेल्थ दोनों चीज़ें जो है ना excercise से बहुत बेनिफिट मिलते हैं, जिससे होता है मेंटेन। और उस दूसरा डिप्रेशन बहुत जो जो है जो है अपना मेंटेन करता है, क्योंकि मेमोरी में बहुत सी बातें होती हैं, जब बंदा एक्टिव होता है, जब खेल में आता है तो वक्ती जो जो माइंड होता है वो फोकस होता है इसमें एक्टिविटी में, जिससे उस बहुत से रिलीफ मिलता है उसको जो ब्रेन को एक्टिविटी के लिए। तो इसलिए आज हम बात इसके फर्स्ट पार्ट वन पे सिर्फ किए और जो हम नेक्स्ट पार्ट करेंगे हम बात करेंगे उसमें ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और इस पे जो जो आम बीमारियां होती हैं वर्ल्ड में, हम उस पर नेक्स्ट में बात करेंगे।